Good morning students. Students, today we will start a new chapter in geography, natural vegetation and wildlife, यानी प्राकृतिक वनस्पति और वन्य प्राणी। तो स्टार्ट करते हैं बेटा हम चैप्टर। आपने बेटा जब कभी आप घर से बाहर या स्कूल से बाहर या किसी मैदान में जाते हैं तो आपने बहुत ही अलग-अलग तरह के वहाँ पर पेड़ पौधे, झाड़ियाँ, घास और आपने अलग-अलग तरह के बर्ड्स भी देखे होंगे। ठीक है, आपने ये भी नोटिस किया होगा कि क्या ये सब एक ही तरह के होते हैं या ये सब अलग-अलग तरह के होते हैं। हम जब घर से बाहर निकलते हैं तो हमें सभी अलग-अलग तरह के पक्षी यानी बर्ड्स देखने को मिलती हैं, हमें अलग-अलग तरह के घास, पेड़ पौधे सब अलग-अलग तरह के देखने को मिलते हैं। सब एक जैसा तो नहीं होता, लेकिन भारत क्या है, ये एक बहुत वास्ट कंट्री है, तो इसी वजह से हम यहाँ पर ये इमेजिन भी कर सकते हैं कि इतनी वास्ट कंट्री में हमें बहुत ही अलग-अलग तरह के टाइप्स के बायोफॉर्म्स मिल सकते हैं। हमारी जो कंट्री है वो ट्वेल्व कंट्री में से एक कंट्री है जहाँ पर जैव जो हमारी बायोडाइवर्सिटीज़ है वो देखने को मिलती है। पूरे वर्ल्ड में ट्वेल्थ कंट्री में है जहाँ पर हमारी बायोडाइवर्सिटीज़ हमें देखने को मिलती है और उन ट्वेल्व कंट्री में से इंडिया एक है। With about forty seven thousand plant species, India occupy tenth place in the world. और पूरे वर्ल्ड में यहाँ पर फोर्टी सेवन थाउजेंड जो है अलग-अलग तरह के स्पीसीज देखने को मिलते हैं हमें जो प्लांट्स के, पेड़ पौधों के, और इसी वजह से जो इंडिया है वो टेंथ नंबर पर आता है और ये एशिया में फोर्थ नंबर पर आता है। ठीक है, यानी हमारे प्लांट स्पीसीज की वजह से इंडिया टेंथ नंबर पर आएगा पूरे वर्ल्ड में और एशिया में ये प्लांट डाइवर्सिटी के उसमें फोर्थ नंबर पर आता है। There are about 15,000 flowering plant in India, which account for 6% in the world total number of flowering plant. और हमारे इंडिया में 15,000 फूलों के अलग-अलग तरह के पौधे मिलते हैं जो कि पूरे वर्ल्ड में फूलों के पौधों का 6% है, यानी जितने फूलों के पौधे पूरे वर्ल्ड में हैं उसका 6% हमारे इंडिया में ही देखने को मिल जाता है। The country has many non flowering plant such as ferns, ferns, algae, algae, fungi, algae and fungi. यानी हमारी कंट्री में ऐसे बहुत सारे प्लांट भी हैं जिन पर फूल नहीं आते, जैसे कि फर्न, एल्गी और fungi. India also has approximately 90,000 species in animal as well as rich variety of fish in its fresh and marine water. हमारे इंडिया में लगभग 90,000 जो स्पीसीज हैं वो जानवर की पाई जाती हैं, एनिमल्स की पाई जाती हैं, जिनमें से अगर हम जिनमें देखें कि जो अलग-अलग तरह की जो मछलियां हैं वो ताज़े पानी या समुद्र में भी पाई जाती हैं।
नेचुरल वेजिटेशन क्या होती है? नेचुरल वेजिटेशन होती है जब वनस्पति का वह वो भाग जो कि बिना मनुष्य की सहायता के अपने आप पैदा हो जाता है और लंबे समय तक उस पर ह्यूमन का कोई भी प्रभाव नहीं रहता, उसे हम नेचुरल वेजिटेशन कहते हैं। This is termed as virgin vegetation और इसको हम वर्जिन वेजिटेशन भी कह सकते हैं, ठीक है। यानी बेटा देखिए वेज नेचुरल वेजिटेशन नेचुरल वेजिटेशन में यानी जब कहाँ कहीं पर भी कोई भी प्लांट जिसमें कि ह्यूमन बींग्स का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं रहता उसको बड़ा करने में, उसको ग्रो करने में, और वो अपने आप उग जाते हैं और उसमें बहुत काफ़ी टाइम तक भी जो ह्यूमन बीइंग होते हैं वो उनका कोई भी हेल्प नहीं रहती है, तो उसको नेचुरल वेजिटेशन कहते हैं। These cultivated crops, fruits, orchards from part of vegetation but not natural vegetation. लेकिन जो अलग-अलग तरह के जो क्रॉप्स होती हैं, फल होते हैं या जो बाग लगाए जाते हैं, वनस्पति जो होती है हमारी, वो सब हमारी वनस्पति तो है, वेजिटेशन तो है, बट वो नेचुरल वेजिटेशन नहीं है। क्यों? क्योंकि इन क्रॉप्स को उगाने में, इन फ्रूट्स को उगाने में ये जो ऑर्चर्ड्स लगाए हैं इनमें पूरी की पूरी तरह ह्यूमन बीइंग इन्वॉल्व होता है। कैसे कभी उनको इरिगेशन के लिए, कभी उनको खाद देने के लिए, उनको पेस्टिसाइड फर्टिलाइज़र का यूज़ करता है वो उनमें, ठीक है। तो इस तरीके से ह्यूमन बीइंग इन्वॉल्व रहता है, तो वो अपने आप नहीं उगते। वो हमारी वेजिटेशन तो है बट नेचुरल वेजिटेशन नहीं है। Virgin vegetation which is popularly Indian are known as endemic और इंडिजीनियस स्पीसीज, यानी वर्जिन वेजिटेशन जो कि मूल रूप से इंडिया की है उनको हम इंडिजीनियस कहते हैं, यानी देशज कहते हैं। लेकिन जो पौधे बाहर से आए हैं उनको हम ऑक्सीड प्लांट कहते हैं, यानी विदेशज पौधे कहते हैं। The terms flora is use to denote plant a particular region और पीरियड। जो हमारा फ्लोरा है, फ्लोरा वर्ड का मतलब हमारा क्या होता है कि जो प्लांट होते हैं उस क्षेत्र में, किसी भी क्षेत्र में जो प्लांट हमें पाए जाते हैं उसमें हम, उसको हम फ्लोरा कहते हैं। Similarly the species of animal are referred to as fauna. और इसी तरीके से दूसरा जो हमारा एनिमल की जो स्पीसीज होती हैं उसको हम फोना के नाम से भी जानते हैं। This huge diversity in flora and fauna kingdom is due to following factor. हमारे इतनी जो डाइवर्सिटीज़ हमें फ्लोरा और फोना में देखने को मिलती हैं उसको हम अलग अलग फैक्टर के थ्रू जान सकते हैं। बहुत सारे अलग अलग फैक्टर हैं जिनकी वजह से हमें फ्लोरा और फोना में जो है अलग अलग उनकी डाइवर्सिटीज़ देखने को मिलती हैं। अब कौन कौन से फैक्टर है? सबसे पहला फैक्टर आता है हमारा रिलीफ। रिलीफ में हमारा आएगा लैंड। लैंड क्या होता है? Land affect the natural vegetation directly and indirectly. जो लैंड होता है वो हमारे किसी भी नेचुरल वेजिटेशन को डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से इफेक्ट करता है।
Do you expect the same type of vegetation in mountain, plateau and plain areas और इन ड्राई और वेट रीजन? क्या आप कभी भी माउंटेन पर, प्लेन जो रीजन होता है और प्लेट्यू एरियाज़ पर, वहाँ पर एक ही तरह की वेजिटेशन या सूखा या गीला एक ही तरह की वेजिटेशन को वहाँ पर कभी इमेजिन कर सकते हो? नहीं, क्योंकि हर जगह की वेजिटेशन अलग होती है, एक ही तरह की वेजिटेशन नहीं हो सकती। जितना भी हमारा ना nature of land influence the type of vegetation, हमारा जो नेचर है लैंड का वो हमारे वेजिटेशन को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है। हमारी जो फर्टाइल जो हमारी भूमि है वहाँ पर अलग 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 तरह की क्या की जाती है, उनको एग्रीकल्चर की जाती है, वहाँ पर खेती की जाती है, ठीक है। यानी हमारी जहाँ पर उपजाऊ भूमि रहेगी वहाँ पर है, हम खेती करेंगे। लेकिन जैसे कि बहुत ही अन अनडुलेटिंग एंड रफ जो टेराइन एरिया होता है, उबड़ खाबड़ या असमतल जो एरिया होता है, वहाँ पर हमें ज़्यादातर क्या देखने को मिलता है, घास देखने को मिलती है, जंगल देखने को मिलते हैं। और ये जो घास और ये जो जंगल है ये हमारे क्या है, शेल्टर हैं बहुत सारे अलग अलग तरह के वाइल्ड लाइफ के। सेकंड हमारा सॉइल आता है। Soil also vary over space. Soil जो है अलग अलग तरह की हमें देखने को मिलती है, हर एक एरिया में अलग अलग तरह की सॉइल देखने को मिलती है। Different types of soil provide basis for different types of vegetation. और अलग अलग की जो अलग अलग तरह की सॉइल होती है उसमें अलग अलग तरह की वेजिटेशन ही पाई जाती है। जैसे कि sandy soil of desert support cactus and thorny bushes while wet marshy deltaic soil support mangrove arid deltaic vegetation. जैसे देखिए कि जो सैंडी सॉइल होती है, जो जहाँ पर रेत वाली सॉइल होती है वहाँ डेजर्ट एरिया में, वहाँ पर हमें कैक्टस और कटीली जो कांटे वाली झाड़ियाँ होती हैं वो देखने को मिलती हैं। लेकिन अगर हम वेट और मर्शी या डेल्टा वाली जो सॉइल होती है वहाँ पर देखें तो वहाँ पर हमें बहुत सारे मैनग्रोव डेल्टिक वेजिटेशन देखने को मिलते हैं। The hill slope with some depth of soil have conical trees. लेकिन अगर हम हिलो जो हमारे पर्वत जो हिल्स वाले एरिया हैं, पर्वत वाले जो एरियाज हैं, वहाँ पर हम जाएं तो हमें वहाँ पर जो मिट्टी है, मिट्टी की परत गहरी होती है और वहाँ पर हमें कॉनिकल ट्रीज देखने को मिलते हैं। सेकंड है हमारा टेम्परेचर यानी क्लाइमेट। क्लाइमेट में हमारा आता है temperature. Temperature and and extent of vegetation are mainly determined by temperature along with humidity in the air, precipitation and soil. जो हमारी वेजिटेशन है, वेजिटेशन हमें जो बहुत सारी डाइवर्टीज डाइवर्सिटीज़ देखने को मिलती हैं, बहुत सारी विभिन्न वैरायटी देखने को मिलती है हमें उसकी। तो और बहुत सारी जो विशेषताएं हैं वो ज़्यादातर किस पर किसके ऊपर डिपेंड करती हैं? वो हमारे टेम्परेचर और हमारी जो, हमारी वायु में नमी जो होती है उसके ऊपर डिपेंड करती हैं। हिमालय जो माउंटेन है, हिमालय माउंटेन के जहाँ ढलानों पर या जो उनके पेनिनसुलर एरियाज़ है, पेनिनसुला की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर 915 मीटर की ऊंचाई से ऊपर वाले एरियाज़ में जो तापमान में गिरावट देखने को मिलती है और इस वजह से वहाँ पर हमें जो ये पेड़ होते हैं, वेजिटेशन होते हैं, इनको ग्रो करने में बहुत ज़्यादा ये इफ़ेक्ट होते हैं टेम्परेचर से, ठीक है, यानी ईजिली ग्रो नहीं कर पाते हैं। और उसे उष्ण ये जो एरियाज़ होते हैं इन्हें सब ट्रॉपिकल टेम्परेट या अल्पाइन वेजिटेशन के नाम से जाना जाता है। आप यहाँ टेम्परेचर देख सकते हैं कि जो ट्रॉपिकल एरियाज़ हैं उनका टेम्परेचर, सब ट्रॉपिकल एरियाज़ और टेम्परेट और अल्पाइन ट्रीज का टेम्परेचर, यानी हमारा जो मीन एनुअल एवरेज टेम्परेचर है वो हमारा अबव 24 डिग्री सेल्सियस तक रहता है ट्रॉपिकल में, और जनवरी में अगर हम देखें तो ये 18 डिग्री से ज़्यादा रहता है, ठीक है। और यहाँ पर फ्रोस्ट भी नहीं होती, कोई पाला नहीं होता। सब ट्रॉपिकल एरियाज़ में 70 डिग्री से लेकर 24 डिग्री सेल्सियस तक, जनवरी में 10 डिग्री से लेकर 18 डिग्री सेल्सियस तक, टेम्परेट में 7 से लेकर 17 और जनवरी में तो यहाँ पर माइनस वन से लेकर माइनस टेन तक पहुँच जाता है। अल्पाइन वेजिटेशन जहाँ देखने को मिलती है below seven degree temperature, seven degree से कम और बिलो वन डिग्री टेम्परेचर जो जनवरी में, और यहाँ पर स्नो भी देखने को मिलती है। ओके, नेक्स्ट है हमारा फोटो, फोटो पीरियडिक यानी sunlight. The vegetation in duration of sunlight at different place is due to difference in latitude, altitude, season and duration of the day. अगर हम <clears throat> किसी भी जगह पर जो सन की जो लाइट होती है उसका समय या उसके लैटिट्यूड, एल्टीट्यूड यानी जो उसकी ऊंचाई है या उसके सीज़न पर सब हमारा डिपेंड करता है, ठीक है। यानी जो हमारा सनलाइट है वो किसके ऊपर डिपेंड करेगी, जो किस एल्टीट्यूड पर, लैटिट्यूड पर और जो हमारा सीज़न चल रहा है उसके ऊपर डिपेंड करता है सनलाइट का किसी भी एरिया पर। Due to longer duration of sunlight, ज़्यादा लंबे, जहाँ पर ज़्यादा लंबे समय पर सनलाइट आती है यानी गर्मी रहती है, वहाँ पर ट्री बहुत ज़्यादा ग्रो करते हैं समर में, ठीक है। यानी सनलाइट बहुत ज़रूरी है किसी भी वेजिटेशन को ग्रो करने के लिए। प्रिसिपिटेशन यानी बारिश, भारत में लगभग सारी जो वर्षा है वो आगे बढ़ते हुए हमारे जो एडवांसिंग साउथ वेस्ट मानसून है मानसून में हो जाती है, और उसके बाद जो कुछ होती है वो जब मानसून वापस होता है तो पीछे हटते हुए मानसून के कारण हो जाती है।
और अधिक बारिश वाले क्षेत्रों में, जहाँ पर कम बारिश वाले क्षेत्रों की अपेक्षा बहुत ही ज़्यादा हमें वहाँ पर लेस डेंस जो हमारे सॉरी जो डेंस वेजिटेशन देखने को मिलती है, यानी जहाँ पर ज़्यादा बारिश होती है वहाँ पर ज़्यादा घने वन पाए जाते हैं और जहाँ पर कम बारिश होती है वहाँ पर लेस डेंस फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं, हमें वेजिटेशन देखने को मिलती है। Have you ever thought as why forest are important for human beings? आपने <clears throat> कभी सोचा है कि जो फॉरेस्ट है वो हमारे लिए इतने ज़रूरी क्यों हैं? फॉरेस्ट हमें, फॉरेस्ट की इम्पोर्टेंस क्या है? यानी फॉरेस्ट हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहला तो ये है कि जो फॉरेस्ट है वो एक रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, ठीक है, यानी बार बार हम उनको कितना भी यूज़ करे जाएँ वो बार बार बन सकते हैं, न्यू हो सकते हैं, ठीक है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज है। और हमारे जो इन्वायरमेंट है, हमारे इन्वायरमेंट की जो क्वालिटी है उसमें वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। ये जितने भी हमारे <clears throat> लोकल क्लाइमेट है, हमारी लोकल जो लोकल क्लाइमेट है, कंट्रोल सॉइल इरोशन है, सॉइल इरोशन कंट्रोल करते हैं, रेगुलेट स्ट्रीम फ्लो जो होता है, स्ट्रीम फ्लो को हमारा उसको कंट्रोल करते हैं, यानी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये जो वेजिटेशन होती है। और दूसरा ये <clears throat> जितनी भी वेजिटेशन है ये हमारे बहुत सारे जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनमें भी बहुत एक उनका भी बेसिस है। ये बहुत सारे लोगों को लाइवलीहुड प्रोवाइड करवाते हैं, सपोर्ट करते हैं हमारी इंडस्ट्री को, हमारी कम्युनिटी में लोगों को रोज़गार देते हैं। और दूसरा ये जो है हमारी जो हमारी जो हमारा जो इन्वायरमेंट है उसको बहुत ही क्लीन करते हैं। और दूसरा ये हमारी अर्थ की सुंदरता को भी बढ़ाते हैं, ठीक है, जिस वजह से जो हमारे टूरिस्ट होते हैं वो टूरिस्ट भी यहाँ पर घूमने आते हैं, टूरिस्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट करते हैं। ये विंड और फोर्स और टेम्परेचर को और कंट्रोल करके रखते हैं और बारिश लाने में भी हेल्प करते हैं। ये human beings it provide humans to soil, ये ह्यूमन बीइंग्स को सॉइल प्रोवाइड करवाते हैं और जो वाइल्ड लाइफ होती है उनको शेल्टर भी देते हैं। इंडिया की जो नेचुरल वेजिटेशन है यहाँ पर हमें बहुत सारे कई अलग अलग तरह के का बहुत सारे रीज़न से यहाँ पर नेचुरल वेजिटेशन में हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। जैसे कि जो एग्रीकल्चर के लिए ज़्यादा क्षेत्र है उनकी यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिमांड है, खेती के लिए बहुत ज़्यादा लोग जो है उनकी डिमांड, लैंड की डिमांड करते हैं। Development of industries and mining, urbanisation and overgrazing pastures. और यहाँ पर बहुत सारे पशुओं के लिए जो चारे चारे के कारण या बहुत वन के जो क्षेत्र कम हो रहा है यहाँ पर वो भी हमें देखने को मिलता है।
यानी <clears throat> जो हमारी इंडिया की वेजिटेशन है उसमें चेंजेस क्यों आ रहे हैं? क्योंकि लोग जो है कृषि के <clears throat> agriculture के लिए लैंड की जरूरत लैंड की ज़रूरत होती है लोगों को, इंडस्ट्रीज़ के लिए लैंड की ज़रूरत होती है, बहुत सारी अर्बनाइजेशन जो पॉलिसी जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं उनके लिए लैंड की ज़रूरत होती है, ओवर ग्रेजिंग के लिए लैंड की ज़रूरत होती है। तो इस वजह से जो फॉरेस्ट एरिया है वो कम होता जा रहा है। The vegetation control of India in large part is no more natural in real sense. अगर हम देखें जो हमारी नेचुरल वेजिटेशन है इंडिया में, वो कुछ एरियो में तो कुछ जो एरिया है वहाँ पर सही मायनों में नेचुरल ही नहीं रह गया है। Except except in some inaccessibility region like Himalayas, hilly region of central India and the Marusthali, यानी कुछ क्षेत्रों को छोड़कर जैसे हिमालय और जो मिडल पार्ट है भारत के कुछ भाग और जो हमारे डेजर्ट मरुस्थल वाले एरिया है जहाँ पर वनस्पति, जहाँ पर हमारी सिर्फ नेचुरल वेजिटेशन है, यानी ज़्यादातर एरिया तो अब नेचुरल रह ही नहीं गए हैं। बाकी जितने भी एरियाज़ हैं वहाँ पर ह्यूमन जो मनुष्य है उसका इन्वॉल्वमेंट शुरू हो गया है, उसने अपने कब्जे में ले लिया है उनको, और वहाँ पर प्राकृतिक वनस्पति जो है उसको आंशिक या संपूर्ण रूप से वो बिल्कुल परि चेंज हो चुकी है। और वहाँ पर फिर या फिर हम उसको कहें कि जो नेचुरल वेजिटेशन है वो बिल्कुल ही कम हो चुकी है, क्योंकि ह्यूमन ने उसको अपने फ़ायदे के लिए मॉडिफाई कर दिया है। नेक्स्ट है ecosystem. Plant occur in distinct group of communities in area having similar climatic condition. जो प्लांट है हमारी कंट्री में वो सिमिलर क्लाइमेटिक कंडीशन में रहते हैं, ठीक है, यानी plants occur in distance group, किसी भी ग्रुप में जो एक ही ग्रुप के जो प्लांट होते हैं वो एक ही कम्युनिटी के प्लांट जो होते हैं वो एक ही तरह के क्लाइमेटिक कंडीशन में रहते हैं। This nature of plant in an area to large extent, और ये जो प्लांट का, ये इस तरह के जो प्लांट एक एरिया में होते हैं वो ज़्यादा लंबे समय तक रहते हैं और वहाँ पर बहुत सारे एनिमल लाइफ भी हमें देखने को मिलती है। When the vegetation altered the animal life also change. जब हमें अलग अलग तरह की वेजिटेशन देखने को मिलती है, डिफरेंट टाइप की वेजिटेशन देखने को मिलती है, तो वहाँ पर अलग अलग तरह के एनिमल्स भी देखने को मिलते हैं। जितने भी प्लांट और एनिमल्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंड है और एक दूसरे से इंटर रिलेटेड भी हैं, ठीक है, यानी एक दूसरे को रिलेट भी करते हैं। और other in their physical environment, और इसके साथ ही वो फिजिकल इन्वायरमेंट से भी रिलेटेड होते हैं। दस फॉर्मिंग इकोसिस्टम, और वो एक इकोसिस्टम बनाते हैं, यानी इकोसिस्टम क्या है, जहाँ पर प्लांट और जो हमारे एनिमल्स होते हैं वो एक दूसरे पर इंटर रिलेटेड और एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होते हैं, ठीक है।
और एक दूसरे पर इंटरडिपेंड भी होते हैं। Human beings are also inter part of ecosystem. Human being भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इकोसिस्टम का। How do human being influence ecology for a region of a region? कैसे जो ह्यूमन बींग्स है वो इकोलॉजी को, जो किसी एरिया की इकोलॉजी है उसको इन्फ्लुएंस करता है। They utilize the vegetation wild life, वो जितनी भी वेजिटेशन है या वाइल्ड लाइफ है उसको यूटिलाइज करता है। लेकिन जो ह्यूमन बीइंग है वो अपने लालच के कारण इसका बहुत, ये जो रिसोर्सेज है इसका बहुत ज़्यादा यूटिलाइजेशन यानी इसका बहुत ज़्यादा यूज़ करने लगा है, इसका शोषण करने लगा है। वो ट्रीज़ को काटने लगा है, एनिमल्स को मारने लगा है, जिससे कि हमारा जो इकोलॉजिकल बैलेंस है वो सब गड़बड़ हो गया है, इम्बैलेंस हो गया है। इसका रिजल्ट ये निकला है कि कुछ प्लांट और एनिमल्स जो हैं वो तो अब बिल्कुल विलुप्त होने की यानी ख़त्म होने की स्थिति में आ गए हैं। Do you know that very large ecosystem on land having distinct type of vegetation? क्या आप जानते हैं बहुत ये जो बहुत बड़ा इकोसिस्टम है हमारे लैंड पर वो अलग-अलग तरह की वेजिटेशन और वाइल्ड लाइफ को जन्म देता है और इसको बायोम भी कहते हैं। The biome are identified the basis of plants, और बायोम जो है वो आइडेंटिफाई किया जाता है बेसिस ऑफ प्लांट्स को का। Okay students, rest, rest part of this chapter we will discuss on next term.